नमस्कार दोस्तों, आपका अपने channel Nancy blog and kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे, आनंदमय होंगे। तो चलिए दोस्तों, किचन में चलते हैं और आज की जो रेसिपी है उसको बनाते हैं। तो देखिए, ये ग्रेवी के मसाले हैं, ये मस्टर्ड ऑयल है, आप जो भी यूज करते हैं डाल सकते हैं। ऑयल गर्म हो गया है, ब्रोकली डालेंगे। अब ब्रोकली को सौटे करेंगे। आप ज़्यादा ऑयल खाते हैं तो आप इसको तल भी सकते हैं। मीडियम टू लो फ्लेम में ही पकाएं और इसको अच्छे से चलाते रहेंगे। नमक डाल देंगे, नमक को अच्छे से मिक्स करेंगे। और थोड़ी देर ढक के पकाएंगे इसको। अब देखेंगे हो गया है कि नहीं। अभी थोड़ा सा और इसको ढक के पकाएंगे दो मिनट के लिए। तो ये है ग्रेवी के मसाले। दो मीडियम साइज़ के प्याज का प्यूरी है, धनिया पाउडर, रेड चिली पाउडर और ये है ब्लैक पेपर एंड बड़ी इलायची पाउडर, हल्दी पाउडर। इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा थिक लग रहा है तो थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे इसमें और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और दो मीडियम साइज़ टमाटर का प्यूरी है, एक प्याज बारीक कटा हुआ, तेज पत्ता एंड दालचीनी। तो अच्छे से मिला लेंगे, इनको मिक्स कर लेंगे। अब देखते हैं ब्रोकली पकी कि नहीं। ब्रोकली हो गया है, जैसा कि चाहिए था हो गया है। अब इसको निकाल लेंगे। ये देखिए, अब ऑयल डालेंगे ग्रेवी के लिए। हींग डाल देंगे, जीरा डालेंगे, अदरक लहसुन का पेस्ट है, दालचीनी एंड तेज़पत्ता। तो इनको थोड़ी देर पकाएंगे। ये हींग है, हींग ज़रूरी होता है, हो सके तो हींग ज़रूर डालिए।
और ये बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। तो थोड़ी देर इसको प्याज को पकाएँगे। अब मसाले को डालेंगे। जो मसाले तैयार रखे हैं मिक्स करके उनको डालेंगे इसमें और धीरे धीरे इनको पकाएँगे। मीडियम टू लो फ्लेम में ही मसाले को भूनेंगे। और ये ब्रोकली में नमक डाला था पहले तो इसलिए उसी के हिसाब से नमक डालेंगे, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और रेड चिली पाउडर भी मैंने कम डाला है, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। मसाले को दो मिनट भूनेंगे और अब इसके बाद डालेंगे टमाटर प्यूरी। तो ये टमाटर प्यूरी डाल देंगे और इसको भी धीरे धीरे भूनेंगे। हमारी रेसिपी में ऑयल कम होता है तो आप उसको बढ़ा सकते हैं और मसाले को ढक के भून सकते हैं। तो थोड़ी देर के लिए इसको ढकेंगे और ढक के पकाएँगे। तो चलिए फिर देखते हैं इसको और बस ऐसे ही देखेंगे, थोड़ा सा ढक के इसको पकाएँगे। आप खुला भी पका सकते हैं, नहीं ढकना चाहते तो कोई बात नहीं, मत ढकिए, ऐसे भी भून सकते हैं। तो अब देखते हैं। तो ऐसे ही इसको देखते रहिए, धीरे धीरे चलाइए। तो दोस्तों, आप लोग कुछ योगा या एक्सरसाइज करते हैं कि नहीं? नहीं करते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन कम से कम दस मिनट का वॉकिंग ज़रूर करें, स्पीड में चलें, जिसके बहुत सारे बेनिफिट होते हैं। अब मसाले हो गए हैं, ब्रोकली को डालेंगे और मसाले के साथ कुछ समय के लिए इसको भूनेंगे। ब्रोकली में आप आलू या सोया भी डाल सकते हैं, मैंने सिर्फ ब्रोकली बनाया है। अब इसको ऐसे ही मीडियम फ्लेम में दो से तीन मिनट भूनेंगे। अब ये मसाले ऑलमोस्ट हो गए हैं। अब इसमें पानी ऐड करेंगे और ये गर्म पानी है, आप ठंडा पानी भी डाल सकते हैं। तो आप जैसा भी कंसिस्टेंसी चाहते हैं पानी ऐड करिए। तो पानी को कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसको ढक देंगे। अब देखते हैं पक गए हैं कि नहीं।
तो ब्रोकली देखिए पक गया है, अच्छे से पक गया है। अब इसमें धनिया पत्ती डाल देंगे, गैस को ऑफ़ कर देंगे। तो ये देखिए ब्रोकली मसाला बनके तैयार है। तो दोस्तों, अगर हमारी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिए और चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों, आप लोगों से अब विदा चाहेंगे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।